Hello and Jai Hind student, welcome back to your own channel Sir Tarun Rupani, exclusive channel for ICSE board students. हाँ, ये राइजिंग स्टार्स क्लास नाइन्थ के लिए चैप्टर है फिजिक्स का, मेजरमेंट्स एंड एक्सपेरिमेंटेशंस। पार्ट वन आपने तो देख लिया होगा, क्या कहा? पार्ट वन नहीं देखा है? I am very sure कि आप बहुत इंपॉर्टेंट एक पार्ट, एक एक्सप्लेनेशन मिस कर रहे हैं और डिस्क्रिप्शन पे मैं इसका लिंक दे दूंगा, जरूर देख लीजिएगा। और ये है पार्ट टू, ये चैप्टर बेसिक्स हैं आपके फिजिक्स का, तो ये आपको आगे भी, यस आगे भी जब आप आगे साइंस कंटिन्यू करना चाहेंगे तब भी आपको लाइफ लॉन्ग हेल्प करेगा। तो चलिए आज बारी है मेजरमेंट्स ऑफ लेंथ के बारे में जानने के लिए। तो लेंथ, हाँ भाई, किसी की लंबाई नापना। अब आप सोचेंगे कि लेंथ नापना है तो सर हम मीटर स्केल यूज कर लेंगे, रूलर यूज कर लेंगे। सही बात है, आप यूज कर सकते हैं, रूलर को यूज कर सकते हैं, मीटर स्केल को यूज कर सकते हैं। बट अगर आपको छोटी सी छोटी चीज मेजर करनी हो, सोचिए पेंसिल की लिड, क्या कहा, पेंसिल की जो लिड है उसकी थिकनेस मेजर करनी है, तो आप किससे मेजर करेंगे? या आपके पास बीकर है, उसका इंटरनल डायमीटर मेजर करना है, या एक वायर है उसकी थिकनेस मेजर करनी है, बताइए अब आप किसका यूज करेंगे? तो आप कहेंगे सर हम यूज करेंगे वर्नियर कैलिपर। चलिए आपने कहा और मैंने आपको दिखा दिया, ये रहा वर्नियर कैलिपर। हाँ, ये एक डिवाइस है जो कि लीस्ट काउंट अर्थात जो लोएस्ट मेजरमेंट ये कर सकता है वो below the point point one centimetre है। हाँ, सेंटीमीटर से भी छोटा मेजरमेंट जो मिलीमीटर के भी नीचे आता है उसको भी मेजर कर सकता है। हाँ, अब आप देखेंगे ये डिवाइस मैं आपके सामने स्क्रीन पर रख रहा हूं, स्क्रीन के पास ले आ रहा हूं, और ये है एक गजब का डिवाइस। यहां पर आप देख पा रहे हैं इसके अंदर टेल है, ये एक मेन स्केल है, और ये जो आप पार्ट मूव करता दिख रहे हैं ये जॉज हैं। हाँ, ये जॉज हैं, ये इंटरनल डायमीटर मेजर करने के जॉज हैं, और ये जो नीचे वाले हैं ये एक्सटर्नल डायमीटर मेजर करने के जॉज हैं। और इसके अंदर ये बीच में जो स्केल जो मूव कर रही है, वो स्लाइड कर रही है स्केल इसकी, हाँ, इसको स्लाइडिंग स्केल या वर्नियर स्केल कहते हैं। चलिए ये तो हो गया कि ये है क्या, आइए थोड़ा डिटेल में समझते हैं ये काम कैसे करता है। चलिए, तो लीस्ट काउंट क्या है सबसे पहले ये समझते हैं। तो लीस्ट काउंट किसी भी इंस्ट्रूमेंट का सबसे स्मॉलेस्ट मेजरमेंट है जो वो एक्यूरेटली कर सकता है, उससे ज्यादा छोटा वो मेजर कर नहीं पाएगा। जैसे कि आपके पास जो रूलर है, हाँ, जो तुम्हारे पेंसिल बॉक्स में जो रूलर है, है ना, स्केल है ना, बताओ सबसे छोटा वो क्या मेजर कर सकती है एक्यूरेट?
आप कहेंगे सर वन मिलीमीटर। हाँ, आपने सही कहा, आपका जो रूलर है, आपके पास जो स्केल रखा है वो वन मिलीमीटर का लीस्ट काउंट रखता है। पर सोचिए उससे छोटी चीजें मेजर करनी हो तो, तो आना पड़ेगा आपको वर्नियर कैलिपर के पास। तो लीस्ट काउंट किसी भी इंस्ट्रूमेंट का लोएस्ट या स्मॉलेस्ट मेजरमेंट है जो वो इंस्ट्रूमेंट क्या कर पाएगा, एक्यूरेटली मेजर कर पाएगा। अब बात करेंगे वर्नियर की। हाँ, तो पीरी वर्नियर नाम के एक महान इन्वेंटर ने बनाया वर्नियर कैलिपर। इन्होंने इसलिए बनाया क्योंकि इनको मेन मकसद था स्मॉलेस्ट वैल्यूज को, अच्छा छोटी सी छोटी डिवीजन जो कि रूलर से भी पॉसिबल नहीं थी, उसको मेजर करना था। इसके लिए दो स्केल्स ली गई, एक थी मेन स्केल जो कि फिक्स्ड होती है, आपने देख लिया, लंबी सी स्केल होती है, और एक होती है वर्नियर स्केल जो स्लाइड करती है मेन स्केल के ऊपर, मेन स्केल के ऊपर वो मूव करती है। आइए, जो मेन स्केल है, ध्यान से समझिएगा, जो मेन स्केल है, ये रहा डायग्राम के रूप में मैं दिखा देता हूं। ऊपर जो आपको दिख रही होगी वो मेन स्केल है, और जो नीचे दिख रही है आपको वो क्या है, वर्नियर स्केल है। जो मेन स्केल है उसके डिवीजन्स किसके बराबर हैं, वन मिलीमीटर के बराबर हैं। किसके बराबर हैं, वन मिलीमीटर। मतलब यहां से यहां तक कितना है, वन मिलीमीटर, फिर वन मिलीमीटर, तो one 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 millimetre है। पर जो ग्रेडेशंस अर्थात जो मार्क्स वर्नियर स्केल के हैं कुछ इस तरीके से हैं कि उसके जो नंबर ऑफ डिवीजन्स हैं, जितने भी number of divisions vernier scale, नीचे वाली स्केल, स्लाइड करने वाली स्केल के डिवीजन्स हैं, वो नंबर ऑफ डिवीजन्स किसके बराबर हैं, एक कम, एक कम n minus one division of the main scale के बराबर हैं। समझाने के लिए कहते हैं कि अगर वर्नियर स्केल में नंबर ऑफ डिवीजन्स टेन है, number of divisions, divisions in vernier scale, in vernier scale ten है, तो, तो number of divisions, number of divisions in main scale कितने होंगे, नाइन। मतलब वर्नियर के टेन डिवीजन्स मेन स्केल के नाइन डिवीजन्स के इक्वल होंगे। क्लियर है? जैसे आप देख पा रहे होंगे, ये रहे नीचे वाले जो मैंने रेड किए हैं, ये वर्नियर के टेन डिवीजन्स हैं, जीरो से लेकर के टेन तक, पर ये मेन स्केल में सिर्फ नाइन डिवीजन्स के बराबर होंगे। क्लियर? आइए अब इससे क्या होगा, आइए इससे से निकलेगा लीस्ट काउंट। कैसे निकलेगा, आइए मैं करके दिखाता हूं। तो लीस्ट काउंट अगर वर्नियर का निकालना है, जिसको हम कई बार वर्नियर कांस्टेंट के नाम से भी जानते हैं, वो वैल्यू किसके बराबर होती है, equal to the difference in the value of one main scale division. क्या वन मेन स्केल डिवीजन को माइनस कर दें, किससे माइनस कर दें? वन वर्नियर स्केल डिवीजन। अर्थात लीस्ट काउंट निकालना हो तो one main scale division minus one vernier scale division. ये रहा, ये रहा हमारा लीस्ट काउंट। एक तरह से देखें वन मेन स्केल डिवीजन की वैल्यू, मेन स्केल की वैल्यू वन अपॉन नाइन के बराबर होगी अगर नाइन वैल्यूज हैं, नाइन डिवीजन हैं इसके अंदर, और यहां पर कितना होगा, टेन होगा, जो कि मेरे एग्जांपल में टेन था, तो वन अपॉन टेन। अब इससे जो सोल्यूशन निकालेंगे ये वैल्यू आपको देगी वैल्यू ऑफ लीस्ट काउंट। समझ गए? आइए, वर्नियर कैलिपर्स को स्लाइड कैलिपर्स भी कहते हैं, मैंने बता दिया, क्योंकि वो स्लाइड करता है, मेन स्केल के ऊपर वो स्लाइड करता है। ये रहा वर्नियर स्केल, किसके अंदर है, कहां है वर्नियर स्केल? यहां इसके नीचे, यहां पे डिविजन्स बने हुए हैं नीचे की तरफ, हाँ यहां बने हुए हैं, इसे कहते हैं हम लोग वर्नियर स्केल। तो वर्नियर स्केल स्लाइड करती है, क्या क्या मेजर कर सकती है? लेंथ ऑफ रॉड मेजर कर सकती है, हाँ भाई, क्योंकि इसके पास मेन स्केल है, लेंथ ऑफ रॉड मेजर कर सकती है। हाँ, ये डेप्थ भी मेजर कर सकती है। कौन डेप्थ मेजर करेगा? ये रही टेल पार्ट, कहां दिखाता हूं टेल पार्ट, ये रही, ये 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 जो लंबी सी पूंछ निकल रही है ना, ये है टेल। किसी की डेप्थ भी मेजर कर सकती है। और आप डायमीटर मेजर कर सकते हैं, ये रहा। अगर किसी बीकर को, किसी चीज का डायमीटर मेजर करना हो, आइए एक एग्जांपल के रूप में आपको मोबाइल मेरे सामने स्क्रीन पर रखा था, इसलिए मैंने मोबाइल का इस्तेमाल कर लिया। मोबाइल का डायमीटर मेजर करना, ये रहा। अरे भाई थिकनेस मेजर करना है ना, देखो भाई मैंने होल्ड भी कर लिया, क्या कहते हो, मेजर कर लेगा ना? हाँ, तो किसी गोल ऑब्जेक्ट का डायमीटर, एक्सटर्नल डायमीटर मेजर करना हो तो भी यूज कर पाएंगे, नीचे से यूज कर पाएंगे, और इंटरनल डायमीटर यूज करना होगा तो ऊपर वाले जॉज यूज कर पाएंगे, हम इन्हें जॉज कहते हैं। तो आइए देखें डायग्राम में, ये रहा इंटरनल जॉज, एक्सटर्नल जॉज, अर्थात internal diameter, external diameter, thickness, और ये रहे हमारा यस मेन स्केल, ये रहा जिसको मैट्रिक स्केल कह रहा हूं, और ये रहे हमारा वर्नियर स्केल, ठीक है, और ये रहा टेल। चलिए थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन समझ लेते हैं। तो जॉज हैं डायमीटर्स मेजर करने के लिए, ठीक है, थिकनेस मेजर करने के लिए, और टेल है डेप्थ मेजर करने के लिए। अब आता है फिर से लीस्ट काउंट, जब वैल्यू निकालते हैं तो एक और तरीका है लीस्ट काउंट निकालने का। एक तो फॉर्मूला बताया, value of one main scale division minus value of one वर्नियर स्केल डिवीजन, दूसरा फॉर्मूला आइए देखिए ध्यान से, क्योंकि सारा ट्रिक लीस्ट काउंट पे ही है। तो least count is equal to the division, हाँ division of one main scale, और एक फॉर्मूला भी है। फॉर्मूला क्या है? Value of one main scale division, और वो वैल्यू हो जाएगी x। वो कैसे आएगी? वन अपॉन नाइन, अगर number of divisions main scale पे लिया नाइन, और total number of divisions, total number of divisions vernier scale में कितने होते हैं? टेन। हाँ, क्योंकि टेन है तभी तो वो नाइन होंगे, तो डिवाइडेड बाय टेन। तो ये जो वैल्यू आएगी ये आपकी क्या आ जाएगी? लीस्ट काउंट आ जाएगी। अब आता है जीरो एरर कैसे निकलता है, ये जीरो एरर का मतलब क्या है, चलिए इसका मतलब समझते हैं। जीरो अगर दो होते हैं, एक वर्नियर स्केल में जीरो होता है, कहां होता है वर्नियर स्केल में जीरो, आइए दिखाते हैं। एक जीरो होता है मेन स्केल में, एक जीरो होता है वर्नियर स्केल। देखिए मेन स्केल का जीरो तो बहुत क्लियरली दिखेगा, बहुत अच्छे से आपको दिखेगा, यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट पर आपको दिख जाएगा। ये zero of the main scale है जो सबसे पहले दिख रहा है। अब वर्नियर स्केल यहाँ है, इसके नीचे जो स्लाइडिंग स्केल है, इसमें भी जो पहला मार्क है वो आपका क्या है, जीरो है। ठीक है, इसका मतलब जो ये लंबी वाली स्केल है इसमें कहीं ना कहीं जीरो होगा, तभी तो वन टू थ्री फोर शुरू होगा। तो एक स्केल ऐसी राउंड वाली भी तो है, ये वाली राउंड वाली स्केल, इस स्केल का नाम है वर्नियर स्केल। इसमें भी यस, इसका कलर चेंज कर रहा हूं, इसमें भी कहीं ना कहीं क्या होगा, जीरो होगा। इसका जो पहली लाइन होगी वो जीरो लाइन होगी, जीरो वन टू थ्री फोर। तो इसका जीरो और इसका जीरो अगर मैच कर जाए, क्या कर जाए, कोइंसाइड कर जाए, मैच कर जाए, तो कहते हैं फ्री फ्रॉम जीरो एरर। इसका मतलब है कि अगर वर्नियर का जीरो और मेन स्केल का जीरो एक ही लाइन पर हैं, मैच कर जा रहे हैं, तो हम कहेंगे फ्री फ्रॉम जीरो एरर। ऐसा ऐसा होगा तो इसका मतलब है कि आपको ये इंस्ट्रूमेंट अच्छे से यूज कर लेना चाहिए। हाँ, ये वर्नियर कैलिपर इसका मतलब बड़े काम का है। हाँ भाई, क्योंकि इसमें एरर ही नहीं है, जीरो की प्रॉब्लम ही नहीं आने वाली है। ठीक है ना। जीरो एरर होने के समय पे क्या खास बात होगी, एक और खास बात होगी, जब जीरो एरर नहीं होगा, फ्री होगा, मतलब फ्री फ्रॉम जीरो एरर मतलब जीरो की गलती नहीं है। और इस समय क्या होगा, tenth division of the vernier will coincide with the ninth division of the main scale. समझ गए? जो वर्नियर का टेंथ डिवीजन होगा जी, वर्नियर स्केल का जो ये रही वर्नियर स्केल जो नीचे बना रहा हूं, इसका जो टेंथ नंबर होगा, देखिए one two three four five six seven eight nine और टेंथ, जो इसका टेंथ वाला जो डिवीजन होगा वो डिवीजन क्या करेगा, मेन स्केल के नाइन वाले डिवीजन से कोइंसाइड कर जाएगा। मेन स्केल के नाइन वाले डिवीजन से one two three four five six seven eight nine, तो ये नाइन डिवीजन देखा, ऊपर देखिए ये मेन स्केल है ऊपर वाली, और ये जो नीचे वाली राउंड वाली जो दिख रही है ये है आपकी वर्नियर स्केल। तो जब मेन स्केल और वर्नियर स्केल के जीरो एक दूसरे को कोइंसाइड कर जाएं, एक दूसरे के ऊपर नीचे आ जाएं, जैसे कि आप यहां देख पा रहे हैं, ठीक है ना, तो आप समझ जाएंगे कि वो फ्री फ्रॉम जीरो एरर है। पर क्या हमेशा ऐसा होगा? नहीं, क्योंकि देखिए ये स्लाइड कर रही है स्केल, तो मेटेलिक है, फ्रिक्शन है, होगा कि नहीं होगा? तो कहीं ना कहीं जीरो क्या होगा, थोड़ा सा भी मिसमैच करेगा तो एरर आएगा। अब एरर आएगा तो दो एरर आ सकता है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। आइए पहले पॉजिटिव जीरो एरर की बात करते हैं। नाम पॉजिटिव है, काम पॉजिटिव नहीं है जीरो एरर का, याद रखिएगा। हाँ सही कह रहा हूं, जीरो एरर हमेशा सब्ट्रैक्ट करना होता है। क्या चीज? मेन रीडिंग से जीरो एरर को हमेशा माइनस करना होता है। तो पॉजिटिव जीरो एरर है, इसीलिए क्या करेंगे, उसको भी माइनस कर देंगे, इसलिए नाम पॉजिटिव है। देखो ध्यान से, अब आप देखेंगे पॉजिटिव जीरो एरर कब होगा, जो मेन स्केल दिख रही है आपको ऊपर, ये देखिए मेन स्केल है और नीचे देखिए है वर्नियर स्केल। तो जब दोनों को कोइंसाइड करने की कोशिश कर रहे हैं, जब क्या कर रहे हैं, हाँ वर्नियर स्केल और मेन स्केल को एक पोजीशन पे लाने की कोशिश कर रहे हैं, तो देख रहे हैं कि वर्नियर का जीरो, ध्यान से देखिए ये नीचे वाला जीरो वर्नियर का जीरो है, वो ऑफ द मेन स्केल है। जैसे इसमें जो जीरो एरर है कि हमारे इस, इस डायग्राम में देखेंगे तो इसमें पहला कॉन्साइड नहीं कर रहा है, दूसरा कॉन्साइड नहीं कर रहा है, तीसरा नहीं कर रहा है, पर चौथा कॉन्साइड कर रहा है। ध्यान से देखिए, मैं इसको चौथे को आपको दिखाना चाहता हूं कॉन्साइड करते हुए, थोड़ा सा ढाक कर दे रहा हूं, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। ये रहा चौथा वाला, फोर्थ, ये है फोर्थ वाला। आप ध्यान से देखिए, वर्नियर का और मेन स्केल का दोनों का जीरो एक के ऊपर एक है, तो ये माना जाएगा आपका पॉजिटिव जीरो एरर। कैसे निकालते हैं जीरो एरर की वैल्यू, कैसे निकालते हैं? तो फॉर्मूला होता है coinciding division, coinciding division into least count, ये फॉर्मूला लगा देंगे, ठीक है। तो कॉमनली लीस्ट काउंट क्या है? कॉमनली लीस्ट काउंट है 0.01, तो 4 इंटू 0.01 क्या आ जाएगा, 0.04, जो कि यहां पर आप देख पा रहे हैं। समझ गए? चौथे डिवीजन पर है, देख लीजिए यहां पर क्या होने वाला है, यहां पर वर्नियर का जीरो आपको मिल जाएगा। देखिए कहां है, आगे, ये आपकी मेन स्केल और ये आपकी वर्नियर स्केल। आइए करेक्ट कैसे करेंगे, करेक्ट कैसे करेंगे? करेक्शन के लिए एक फॉर्मूला है। फॉर्मूला क्या देना है आपको, जो भी आपकी रीडिंग आ रही है क्या जो भी आपकी रीडिंग आ रही है उसमें से जीरो एरर हमेशा माइनस होता है, तो पॉजिटिव जीरो एरर होगा तो माइनस हो जाएगा, पर अगर नेगेटिव जीरो एरर होगा तो माइनस माइनस की वजह से वो प्लस बन जाएगा। तो नाम नेगेटिव जीरो एरर है पर करते उसको प्लस है। क्यों? क्योंकि साइन है नेगेटिव मतलब माइनस साइन, और ये भी माइनस साइन, तो माइनस माइनस प्लस बन जाएगा। तो जब भी नेगेटिव जीरो एरर होगा तो वो जीरो एरर ऐड होगा। कंफ्यूजन दूर हो गई। चलिए अब अगला डिवाइस देखते हैं। इस डिवाइस का नाम है, यस, इस डिवाइस का नाम है स्क्रू गॉज। हाँ, माइक्रोमीटर स्क्रू गॉज पूरा नाम भी कह सकते हैं, स्क्रू भी कह सकते हैं। क्या खास बात है स्क्रू गॉज की? स्क्रू गॉज की खास बात है कि ये वर्नियर कैलिपर से भी छोटी चीजों का, हाँ, आपके बाल का आपको थिकनेस पता करना है, पता करना है कि बाल कितने थिक है मेरे, सही कह रहा हूं, धागा, बाल, सिल्क, पतली सी पतली चीज, सुई की नोक कितनी थिक है, सही सुन रहे हैं आप, इन सब के लिए आपको यूज करना पड़ेगा माइक्रोमीटर स्क्रू गॉज। विलियम गॉस्काइन नाम के एक इन्वेंटर ने इसको बनाया। हाँ, वो एक्चुअली टेलीस्कोप के लिए उन्होंने बनाया था, पर आज हम इसका जबरदस्त यूज कर रहे हैं। बहुत ही कमाल का डिवाइस है। देखने में आपको क्या लग रहा है? <laughs> देखने में इसमें स्क्रू है खूब सारे, ये रहे। हाँ, मैं आपको स्क्रू दिखा देता हूं, यहाँ पर खूब स्क्रू बना हुआ है। हाँ, जैसे पेच होते हैं ना, पेच, हाँ, इसी के एक्शन पे काम करता है ये। देखिए तो क्या क्या है, आप देखिए, एक यू शेप फ्रेम है इसके पास, हाँ, ये इसको फ्रेम कहते हैं। यहाँ पर एक फिक्स्ड नट बना हुआ है, फिक्स पोजीशन है, है ना, नाम है स्टड। ये जो दिख रहा है आपको स्क्रू दिख रहा है, ये जो दिख रहा है आपको ये थिम्बल दिख रहा है, थिम्बल, यहाँ जहां पे ये थिम्बल, और ये रैचिट है जहां से इसको रोटेट कर सकते हैं। यहाँ पर स्लीव है, ये जो लंबी सी जो स्केल दिख रही है, मेन स्केल यहाँ पर, हाँ मैं और पीछे करता हूं, देखिए, हाँ ये दिख रही है आपकी स्लीव, स्लीव मेन स्केल होती है, और यहां पर है सर्कुलर स्केल। तो उसमें भी दो स्केल हैं, एक मेन स्केल जो कि यहां नीचे दिखाई दे रही है, और एक स्केल जो इस राउंड पे बनी हुई है, इसका नाम है सर्कुलर स्केल। तो इस तरह का है हमारा स्क्रू गॉज। आइए थोड़ा सा प्रिंसिपल ऑफ स्क्रू गॉज के बारे में समझते हैं। तो सबसे पहला टर्म आ रहा है पिच। पिच क्या होता है? अगर एक कंप्लीट, ध्यान से देखिए, एक कंप्लीट रोटेशन घुमाएं तो ये जो डिस्टेंस ये मूव करेगा, ये मूव करेगा आगे डिस्टेंस है कि नहीं, ये डिस्टेंस मूव करेगा, तो ये जो डिस्टेंस मूव करेगा, जितना ये डिस्टेंस कवर करेगा, इसी का नाम दिया गया है पिच। चलो क्लियर है पिच क्या है? Pitch is the least distance which is measured by the movement of the screw. कितने कितना मूवमेंट में? एक कंप्लीट रोटेशन में। क्या एक बार पूरा राउंड टर्न कर दो तो उसका नाम हो जाएगा पिच। ये रहा पिच। और लीस्ट काउंट कैसे निकलेगा? लीस्ट काउंट तो मैंने पहले ही बताया, किसी भी इंस्ट्रूमेंट का लीस्ट काउंट उसकी लोवेस्ट मेजरमेंट है जो वो एक्यूरेटली कर पाता है। तो और इसके लिए स्क्रू गॉज के लिए क्या फॉर्मूला है? स्क्रू गॉज के लिए फॉर्मूला है नंबर ऑफ डिविजन्स को, हाँ, जो पिच आया है उसको number of division of circular scale से डिवाइड कर दो। सही, ठीक है। क्या करेंगे? पहले निकालेंगे पिच और फिर उसके बाद निकालेंगे लीस्ट काउंट। आइए स्क्रू गॉज के बारे में थोड़ा सा और जाने। तो जैसा कि नाम है स्क्रू गॉज, स्क्रू के प्रिंसिपल पे काम कर रहा है। आपने देखा आगे क्या है, राउंड राउंड से थ्रेड लाइक बने हुए हैं, उसको स्क्रू कहते हैं। हाँ, जो दीवार पे जो हम लोग लगाते हैं स्क्रू लगाते हैं ना, पेच जिसको कहते हैं ना, हाँ, तो it is, it works on the principle of screw. क्या कर सकता है? मैंने बताया, थिकनेस ऑफ पेपर मेजर कर सकता है, वायर मेजर कर सकता है, और smallest measurement up to the third decimal place of centimetre तक मेजर कर सकता है। चलिए एक बार इसके डिस्क्रिप्शन को देख लेते हैं। ये रहा स्टड, आपने देखा स्क्रू यहां पे बने होते हैं, है ना, इस साइड में स्क्रू बने होते हैं, और क्या है, स्क्रू यहां बना होता है, यहाँ पे यहाँ राउंड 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 बना हुआ है, ठीक है। ये रहा थिम्बल जिसको गोल घुमाते हैं। थिम्बल के एंड पे आपको मिलेगी यहाँ पे सर्कुलर स्केल, और यहाँ पे है पिच स्केल जिसको आप मेन स्केल भी कह सकते हैं, और इस पूरे एरिया को कहेंगे स्लीव। हाँ भाई स्लीव। ये रहा, ये रहा यू शेप फ्रेम, ये जो फ्रेम है यू फ्रेम है, ये रहा, ये रहा यू फ्रेम, एंड लास्ट में रैचिट। चलिए एक एक करके फिर से देखते हैं। तो पिच की बात करते हैं। तो पिच मैंने कहा एक बार अगर आपने पूरा कंप्लीट गोल घुमा दिया तो स्क्रू का डिस्टेंस जितना आगे बढ़ जाएगा वो हो जाएगा पिच। और लीस्ट काउंट निकालना है तो पिच को डिवाइड कर दो total number of divisions on circular scale. अरे कहाँ है सर्कुलर स्केल? तो मैंने दिखाया ये है सर्कुलर स्केल। इसके डिविजन्स कितने होंगे? यूजुअली 50 होते हैं। हाँ, कुछ स्केल्स में मैंने 100 भी देखा है। मेरे पास जो स्क्रू गॉज है, हाँ मेरे पास जो स्क्रू गॉज है उसमें 100 डिविजन्स हैं, क्योंकि इतने छोटे हैं ना कि आपको क्लियरली दिखेंगे नहीं। हाँ, इस कैमरे से इतने दिखेंगे नहीं, बट 100 डिविजन्स वाला मेरे पास है, तो आ जाएगा नंबर ऑफ डिविजन्स आ जाएगा सर्कुलर स्केल का। आइए, अगर हम चाहते हैं कि लीस्ट काउंट कम से कम हो और छोटा लीस्ट काउंट हो, तो हमें क्या करना पड़ेगा? पिच छोटा होना चाहिए, और number of division circular scale में जितना ज्यादा होंगे उतना अच्छा, उतना कम लीस्ट काउंट होगा। अगेन, क्या इसमें भी जीरो एरर होगा? हाँ भाई, दो जीरो को मैच कराना है आपको, आपको दो जीरो को टैली कराना है। एक जीरो तो सर्कुलर स्केल में होता है, यहां पे स्केल बनी होती है, ये रही सर्कुलर स्केल, है ना, और एक जीरो कहां होता है, इस पिच में, जिसको हम लोग मेन स्केल कहते हैं। जो इसका जीरो होता है, अगर इसका जीरो किसका, मेन स्केल का जीरो, और ये रही सर्कुलर स्केल, दोनों जीरो अगर क्या हो जाएं, कोइंसाइड कर जाएं, तो समझ जाइए ये इंस्ट्रूमेंट में भी एरर नहीं है, आप फ्रीली इसका इस्तेमाल अब कर सकते हैं। समझ गए ना? तो जब हम क्या करेंगे, दोनों को क्या करेंगे, टाइटेंड करेंगे। जब रैचेट को घुमाएंगे, देखेंगे क्या हो जाएगा कि जो उसका फ्लैट एंड है, जो एंड आपने देखा था, स्टड से टकरा जाएगा और zero of the circular scale coincide कर जाएगा zero of the base scale से, मेन स्केल से। एरर नहीं है, मस्ती से इस्तेमाल करो, टेंशन लिए बिना इस्तेमाल करो। बट मैंने कहा इंस्ट्रूमेंट यूज होते होते, जैसे मेरा इंस्ट्रूमेंट बहुत पुराना हो गया अब यूज करते करते, अब वो बैक नहीं आता है तुरंत। हाँ, <laughs> इसको कहते हैं हम लोग बैकलैश एरर। सही सुन रहे हैं। कई बार क्या होता है, हम लोग पीछे घुमाते हैं, पीछे आता नहीं है। हाँ, ऐसा पीछे घुमाने पर भी पीछे बैक नहीं आता है कभी कभी। हाँ, या बहुत टाइट मूव करता है, है ना। देखिए आपको आवाज भी आ रही होगी, है ना, क्योंकि ये ओल्ड हो गया इंस्ट्रूमेंट। तो कभी कभी ऑब्वियस बात है पार्टिकल्स में रस्ट लग जाता है, है ना, और पार्टिकल्स स्मूथ नहीं रह जाते हैं, तो एरर पैदा करने लगता है। दो एरर होने वाले हैं फिर से, एक होगा पॉजिटिव जीरो एरर और एक होगा नेगेटिव जीरो एरर। आइए पहले पॉजिटिव जीरो एरर की बात करते हैं। तो जब हम क्या करेंगे, जब हम फ्लैट एंड का जीरो, मतलब हम जब मेन स्केल का जीरो को कंपेयर करेंगे सर्कुलर स्केल के जीरो से, जब दोनों मिल गए थे तो कोई जीरो नहीं था, देखिए फ्री फ्रॉम जीरो एरर है। पर आप देखिए सर्कुलर स्केल का जीरो, ये सर्कुलर स्केल है पीछे वाली, और ये मेन स्केल है, ये है मेन स्केल और ये है सर्कुलर स्केल। तो सर्कुलर स्केल का जीरो कहां है, नीचे है। So the zero mark of the circular scale is below the base line. इस लाइन को बेस लाइन बोलते हैं, ये लाइन, ये जो जीरो की लाइन है ना मेन स्केल में, इसका नाम होता है बेस लाइन। ये लाइन जीरो की लाइन होती है, हाँ, स्लीव में दिखाई देती है बीचों बीच में। तो जब क्या हो जाए, इससे नीचे चले जाए सर्कुलर स्केल का जीरो, हम लोग इसको कहते हैं पॉजिटिव जीरो एरर। मैंने कहा था नाम पॉजिटिव है, जीरो एरर तो आप जानते ही हैं हमेशा माइनस ही करना होता है। मेन स्केल की रीडिंग में से जीरो एरर को माइनस करना होता है। और अगर नेगेटिव जीरो एरर होगा तो क्या तब क्या होगा? देखिए इस बार जो बेस लाइन में जीरो है इसके ऊपर है, देखिए इसके ऊपर है सर्कुलर स्केल का, तो इस समय सर्कुलर स्केल का zero above the base line है, मतलब दोनों ही केस में कोइंसाइड नहीं करेगा, हम कहेंगे जीरो एरर। आइए जीरो एरर को करेक्ट करने का रीडिंग क्या है, तरीका क्या है? जीरो एरर के लिए करेक्ट करने का तरीका है कि जो भी आपकी रीडिंग आई हो उसमें से जीरो एरर को आप माइनस। चलिए टाइम की बात करते हैं, पार्ट में टाइम भी है, तो आप कहेंगे सर टाइम के लिए हम अपनी घड़ी यूज करते हैं, आजकल तो हम लोगों ने रिस्ट वॉच आजकल ले ली है ना डिजिटल वाली, क्या कहते हैं, और घर में जो वॉल क्लॉक लगी है वो लगी है ना घर में वॉल क्लॉक, तो जो क्लॉक या जो हम यूज कर रहे हैं घड़ी के लिए, वो सब जो घड़ियां हैं वो पीरियोडिक ऑक्सीलेशन पे डिपेंडेंट करती हैं। सही सुन रहे हैं आप, आपकी घड़ी जी, जो आपकी घड़ी जो दीवार पे लगी है, हाँ, जिसमें टिक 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 आवाज सुन रहे हैं आप, वो किस पे बनी है? पीरियोडिक ऑक्सीलेशन ऑफ पेंडुलम पे बनी है। पर कौन से पेंडुलम? क्या सिंपल पेंडुलम जिसमें to and fro, to and fro, नहीं नहीं, वो कंपाउंड पेंडुलम पे बनी है। चलिए, तो हमारे घर में दोनों तरफ के पेंडुलम हैं। चलिए कंपाउंड पेंडुलम में तो हमने आपके घर की क्लॉक बता दी, सिंपल पेंडुलम की बात करते हैं। सिंपल पेंडुलम क्या होता है? सिंपल पेंडुलम में एक बड़ा सा, एक हैवी सा मास होता है, कुछ भी। आपके पास एक तागा है, आप इस तागे पे क्या करें, नीचे एक ईंटा बांध दीजिए, अरे लंगड़ बना लीजिए भाई, एक तागे में, एक धागे में बस क्या करिए, नीचे एक ईंटा बांध दीजिए, बस वो ईंटा आपके लिए क्या है, बॉब है। ठीक है, तो जो हैवी मास ऑफ वस्तु आपने लगाई वो आपका बॉब है, उसको सस्पेंड कर दीजिए किससे, तागे से। याद रखिएगा वो जिससे सपोर्ट करेंगे वो मासलेस होना चाहिए, बहुत वजनदार नहीं होना चाहिए, मतलब ये जो थ्रेड है इसकी बहुत वजनदार नहीं होनी चाहिए और इनएक्सटेंसिबल होनी चाहिए, अर्थात रबर की ना बनी हो कि आगे नीचे ऊपर होती रहे। ठीक है, हाँ, एकदम इनएक्सटेंसिबल, फर्दर एक्सटेंड ना हो, खिंचा न जाए, ऐसे को कहते हैं हम लोग सिंपल पेंडुलम। जिस पॉइंट से सस्पेंड करते हैं, जहां से सस्पेंड करते हैं उस पॉइंट को कहते हैं हम लोग पॉइंट ऑफ सस्पेंशन। जहां से इसको टंगाते हैं ये है आपका point of suspension, let say S लिख दिया। और इसका जो सेंटर है, यस ये रहा सेंटर इसका, ये रहा ओ, क्या निकलेगा इससे, पॉइंट ऑफ सस्पेंशन से लेके सेंटर ऑफ द बॉब तक निकलेगा, ये जो डिस्टेंस निकलेगा इसका नाम है इफेक्टिव लेंथ। क्या इफेक्टिव लेंथ? कहां है effective length? Point of suspension से लेकर के सेंटर ऑफ द बॉब तक जो लंबाई है उसका नाम है इफेक्टिव लेंथ। ये लंबाई के बारे में क्या बोला था कि ये मासलेस, अर्थात ये जो स्ट्रिंग यूज करेंगे, ये धागा जो यूज करेंगे वो बहुत ज्यादा वजनदार नहीं होना चाहिए, हल्का होना चाहिए, और वो बहुत स्ट्रेच ना हो, एक्सटेंस ना कर जाए, फैल ना जाए, क्योंकि जैसे रबड़ रबड़ टाइप की चीज लेंगे ना तो वो फैलने लगेगी, नहीं, तब वो पेंडुलम नहीं बनेगा, तब वो सिंपल पेंडुलम नहीं बनेगा। सिंपल पेंडुलम के लिए एक धागा ही ले लो, बस सिंपल है। हाँ, हम लोग, हम और आप तो ऐसा खेल चुके हैं, क्या कहते हैं, तुमने खेला होगा जरूर से, पत्थर बांध करके ऐसे टिक टिक टिक, हाँ भाई उसी की बात कर रहा हूं। तो ये जो बॉब जो मूव कर रहा है, एक बार जाता है टू, फिर जाता है फ्रो, फिर आता है टू। क्यों ऐसा करता है कि नहीं करता है? तो इस बॉब के टू एंड फ्रो करने को कहते हैं ऑक्सीलेशन। क्या? Oscillation. The to and fro motion of the oscillating bob is called as oscillation या सिंपल वाइब्रेशन। जो बोलो बातें की है, समझ गया ना? आओ आगे थोड़ा सा डेफिनेशंस देखें। आता है पीरियड या टाइम पीरियड। तो जितना टाइम लगा एक टू एंड फ्रो करने में, मतलब एक कंप्लीट ऑक्सीलेशन में पूरा जाना है वन एंड तक और दूसरे एंड तक आना है, इसमें जितना भी टाइम लगेगा उसका नाम है टाइम पीरियड या पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन। और इसको मेजर करते हैं किसमें? सेकंड्स में। ठीक है, टाइम पीरियड को सेकंड में। और फ्रीक्वेंसी क्या बताता है? फ्रीक्वेंसी बताता है कि एक सेकंड में कितनी बार टू एंड फ्रो हो रहा है, number of oscillations completed in one seconds. और इसको मेजर किसमें करते हैं? पर सेकंड। हाँ, हर्ट्ज में, H E R T Z में। ठीक है, पर सेकंड या हर्ट्ज। अब दोनों का क्या रिलेशन है? दोनों का रिलेशन है इनवर्स, दोनों एक दूसरे के इनवर्स हैं। फ्रीक्वेंसी की वैल्यू निकालनी होगी तो टाइम का रेसिप्रोकल कर दो या उल्टा कर दो, टाइम की वैल्यू निकालनी होगी तो फ्रीक्वेंसी का रेसिप्रोकल कर दो। ये एम्पलीट्यूड क्या है? तो जो बॉब है, हाँ जो बॉब है, ये जो मास है जो आपने सस्पेंड किया है, ये जितना मैक्सिमम डिस्टेंस अपने मीन पोजीशन से, मीन पोजीशन बीच की पोजीशन होती है, और ये रहा एक्सट्रीम पोजीशन, ये है इसकी एक्सट्रीम पोजीशन, इन दोनों की दूरी को कहते हैं, इसकी दूरी को कहते हैं एम्पलीट्यूड। ये जो मैक्सिमम जितना ये डिस्प्लेस कर सकता है, जितना दूर जा सकता है अपनी मीन पोजीशन से, इसको कहते हैं एम्पलीट्यूड। और एम्पलीट्यूड को मेजर करते हैं मीटर में। इफेक्टिव लेंथ क्या है? तो पॉइंट ऑफ ऑक्सिलेशन जो कि बॉब के अंदर होता है से लेकर के पॉइंट ऑफ सस्पेंशन तक। कहां से कहां तक? पॉइंट ऑफ सस्पेंशन जहां पे सस्पेंड किया है और बॉब के अंदर होता है पॉइंट ऑफ ऑक्सिलेशन, इन दोनों के डिस्टेंस को कहते हैं इफेक्टिव लेंथ। ठीक है, इसकी दूरी को कहते हैं। अब आता है कैसे टाइम निकाला जाता है। एक पेंडुलम टाइम कैसे निकालता है? बहुत आसान है। एक पेंडुलम को आप क्या करो, चला के छोड़ दो, ठीक, और मेजर करो कि 20 बार टू एंड फ्रो लेने में कितना टाइम लग रहा है। क्या 20 बार, और डिवाइड बाय 20 कर दो, आपको पता चल जाएगा कि एक ऑसिलेशन में कितना टाइम निकलता है। समझ गए ना क्या करना है आपको? 20 कंप्लीट ऑसिलेशंस पता करने हैं कि 20 बार जब ये ऑसिलेशन कर रहा है। हाँ, इसके लिए स्टॉप स्टॉप वॉच लेके बैठना, नॉर्मल घड़ी से नहीं कर पाओगे, है ना, या आपके पास डिजिटल वॉच है उसमें हो जाएगा। और उसको डिवाइड बाय 20 कर देंगे, क्या निकल आएगा आपका टाइम पीरियड निकल आएगा। समझ गया ना, क्योंकि 20 ऑसिलेशंस को कंप्लीट करने में कितना टाइम लगा पता चल जाएगा। अच्छा, फिर अगर आपको इसका ग्राफिकली पता करना हो वैल्यू तो, तो टाइम की वैल्यू का अगर स्क्वायर कर दें, ध्यान से सुनिएगा, अगर हम t square that is time की वैल्यू का स्क्वायर कर दें और लेंथ से उसको कंपेयर करें, जब हम ग्राफ में प्लॉट करेंगे तो लेंथ को प्लॉट करेंगे एक्स एक्सिस की तरफ, ये रही एक्स एक्सिस, और टाइम के स्क्वायर को, टाइम की वैल्यू का स्क्वायर कर देंगे वाई एक्सिस पे, और दोनों वैल्यूज को जब हम प्लॉट करेंगे देखेंगे कि एक स्ट्रेट लाइन बनेगी। क्या बनेगी? एक स्ट्रेट लाइन बनेगी। Using the two values, length का और टाइम स्क्वायर का जब यूज करेंगे, हाँ ये आपके प्रैक्टिकल लैब में आपको ले जाया जाएगा। हाँ, जब आप फिजिक्स लैब जाएंगे इस बार, I hope आपने ये वाला एक्सपेरिमेंट भी जरूर किया होगा, देखेंगे कि एक स्ट्रेट लाइन बन रही है। तो जो स्ट्रेट लाइन की स्लोप है, जो कि मेरे केस में आ रही है पी क्यू, ये जो स्लोप है ये मेजरमेंट ऑफ, मेजरमेंट ऑफ टाइम को हेल्प कर सकती है जानने में। ये रहा आपका ये difference, difference of length and difference of time, ठीक है ना। क्या बताता है ये? बताता है कि ये स्ट्रेट लाइन होगी हमेशा, ठीक है। जब भी आप प्लॉट करेंगे तो स्ट्रेट लाइन निकलेगी, और पता चलता है कि टाइम और लेंथ में डायरेक्ट रिलेशन है। क्या? टाइम और लेंथ में, time and time square and length are directly proportional. चलिए स्लोप के बारे में बात कर रहा था, तो slope, slope of the line, slope of the line निकालने के लिए आपको जो पीक्यू डायग्राम में दिखाया इन दोनों पॉइंट से मिल जाएगा, ठीक है ना। आइए दोनों को क्या करना है, दोनों का वर्टिकल नॉर्मल निकालना है, ठीक है। कैसे निकालेंगे नॉर्मल, एक बार और देख लीजिए, आइए दिखा देते हैं आपको। स्लोप निकालने के लिए ये वैल्यू चाहिए, स्लोप निकालने के लिए ये वैल्यू चाहिए, ठीक है। इसी को कहते हैं हम लोग क्या, स्लोप, ठीक है। मतलब ये value that is P R और ये क्यू आर डिवाइड कर देंगे, जो वैल्यू आएगी आपकी स्लोप आ जाएगी। अब आता है किस पे डिपेंड करता है टाइम पीरियड, तो टाइम डिपेंड करता है directly proportional to the square root of the length.
Time square root of the length है। अगर लेंथ है टेन, सॉरी लेंथ है नाइन तो टाइम हो जाएगा थ्री, समझ गए। लेंथ है फोर तो टाइम हो जाएगा टू। स्क्वायर रूट कर दो, लेंथ का स्क्वायर रूट कर दो, और time is inversely proportional to the square root of acceleration due to gravity. Gravity का इनवर्स है, मतलब T is inversely proportional to the square root of gravity. This is what is called as T is inversely proportional to the square root of gravity. समझ गए? यहां पे क्या था? T is directly proportional to the square root of length. ये रहा पहला केस, ध्यान दीजिएगा। और दूसरा केस आपने देखा कि टाइम जो है वो किसके बराबर है? Square root of acceleration due to gravity. क्या time mass of the bob पे डिपेंड करता है या मटेरियल ऑफ the Bob पे डिपेंड करता है? आप छोटा बॉब लेकर के बड़ा बॉब ले लें तो वो जो आपने सस्पेंड किया था क्या उस पर डिपेंड करता है? जवाब है नहीं। मास चेंज कर दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और किस पे डिपेंड नहीं करेगा? अगर आपने एम्पलीट्यूड, उसका डिस्प्लेसमेंट बहुत बड़ा या छोटा ले लिया, उस पर भी टाइम डिपेंड नहीं करेगा, याद रखिएगा। तो अब फॉर्मूला क्या है टाइम का? अगर आपके पास टाइम निकालना है, आपके पास लेंथ जिसको हम कहते हैं इफेक्टिव लेंथ मालूम चल गई है, इफेक्टिव लेंथ, और आपके पास एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है, ये दोनों मिल गई है। वैसे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तो नॉर्मली 9.8 है, और अगर आप एक्यूरेटली नहीं लेना चाहते हैं तो 10 है राउंड फिगर में। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, हाँ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, इन दोनों को अगर आपको दे दिया जाए तो आप टाइम पीरियड निकाल सकते हैं। कैसे? T is equal to two pi under root L upon G, as it is, याद कर लो, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। हाँ, टाइम निकालने का कैलकुलेशन आएगा। ये आता है सेकंड पेंडुलम क्या होता है। हाँ, अभी तक तो आपने सुना कि सिंपल पेंडुलम होता है, कंपाउंड पेंडुलम होता है, ये सेकंड पेंडुलम क्या होता है? अरे भाई, एक ऐसा पेंडुलम जिसका पीरियड ऑफ ऑसिलेशन अर्थात जिसका टाइम पीरियड टू सेकंड है। इसका मतलब है एक कंप्लीट टू एंड फ्रो, देखा, एक बॉब का पूरा टू और फ्रो करने पे उसको दो सेकंड लगते हैं। ऐसे पेंडुलम को हम कहते हैं सेकंड्स पेंडुलम। इसकी खास बात क्या होती है? ऐसे पेंडुलम की खास बात होती है कि इसकी लेंथ, इसकी इफेक्टिव लेंथ, इसकी ये जो लेंथ है ये होगी वन मीटर, देखा, और ग्रेविटी कितनी होगी? फिक्स है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ऐसे पेंडुलम का टाइम पीरियड टू सेकंड होगा, इसीलिए इसका नाम है, जब भी लिखा रहा है सेकंड्स पेंडुलम आप समझ जाइए कि उसका टाइम कितना है, फिक्स है टू सेकंड।
तो this brings to the end of the chapter. मैं यकीन से कह सकता हूं कि अगर आपने पूरा लेसन वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखा है, आपका कंसेप्ट क्लियर हो रहा होगा। और देखिए मत, अपने फ्रेंड्स क्लासमेट्स सबको शेयर कर दीजिए, उनकी भी मदद करिए, मेरी मदद करिए, क्योंकि मैं आप सब तक और कंटेंट लाना चाहता हूं, पर चाहता हूं आप मुझे सपोर्ट करें। आपको और क्या चैप्टर्स चाहिए, आपको कौन-कौन से टॉपिक्स में और लेसन वीडियोस चाहिए, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और इस लेसन वीडियो को अपने फ्रेंड्स क्लासमेट्स को शेयर करिए। सर नोट्स कहां से मिलेंगे? जी नोट्स के लिए आपको आना पड़ेगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल, हाँ हमने टेलीग्राम चैनल बनाया है, व्हाट्सएप ग्रुप बना रखा है, पर टेलीग्राम चैनल पर नोट्स सारे अवेलेबल रहते हैं। हाँ व्हाट्सएप में आप हो सकता है लेट ज्वाइन कर रहे हो तो आपको नोट्स ना मिल पाए, और या तो आप क्या करें, हमारा ऐप डाउनलोड कर लें। हमारा ऐप है sir Tarun Rupani. अरे भाई कहां मिलेगा? प्ले स्टोर में टाइप करो S I R sir Tarun Rupani. हाँ शॉर्ट फॉर्म में, इसीलिए हमने हर बार कहा स्टार, ठीक है ना, S I R sir Tarun, T A R U N Tarun और रूपानी, आपको ऐसा लिखते ही मिल जाएगा स्टार। चलिए मिलते हैं अगले लेसन वीडियो में। Bye, take care, have a nice day.